Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग स्क्वायर वेव्स को जनरेट करेंगे बाय यूजिंग TIMER 2। यहाँ पर बेसिकली मैं TIMER 2 के नॉर्मल मोड को यूज़ करूँगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने इससे प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा है तो आप उनको एक बार ज़रूर से देख लीजिएगा, क्योंकि उन वीडियोस में मैंने TIMER 2 के बेसिक कंसेप्ट्स को, इसकी वर्किंग को और इसमें यूज़ होने वाले रजिस्टर्स के बारे में बात की है। सेकेंडली, आप में से बहुत सारे ऐसे व्यूवर्स हैं जो डेवलपमेंट बोर्ड्स को परचेस करना चाहते हैं, तो डेवलपमेंट बोर्ड से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो फिलहाल हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो प्रोग्रामिंग को शुरू करने से पहले हम लोगों को यहाँ पर अपनी कुछ कैलकुलेशंस को देखना होगा। मैं यहाँ पर कंसिडर कर रहा हूँ कि हम लोगों का जो सीपीयू है वो 1 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पे ऑपरेट हो रहा है और इसी फ्रीक्वेंसी से हम लोग अपने TIMER 2 को भी ड्राइव कर रहे हैं, ठीक है। तो TIMER 2 के साथ देखिए हम लोगों को यहाँ पर कुछ प्री डिफाइंड प्री स्केलर्स मिलते हैं, मतलब कि हम चाहें तो 1 मेगाहर्ट्ज़ की इस फ्रीक्वेंसी को डिवाइड कर सकते हैं इन नंबर से, और इसके बाद जो भी आप लोगों का यहाँ पर इफेक्टिव फ्रीक्वेंसी आएगी उससे हम लोग अपने TIMER 2 को रन कर सकते हैं। Now suppose अगर आप लोग यहाँ पर प्री स्केलर 8 लेते हैं तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो इफेक्टिव फ्रीक्वेंसी होगी वो आएगी 125 किलोहर्ट्ज़ और इसके करस्पॉन्डिंग आपका जो इफेक्टिव टाइम आएगा वो आएगा 0.008 मिलीसेकेंड्स। मतलब कि हर 0.008 मिलीसेकेंड्स के बाद हम लोगों के Timer की जो वैल्यू है वो इंक्रीमेंट होगी। तो इसके हिसाब से आप लोगों का जो Timer का ओवरफ्लो होगा वो एवरी 2.04 मिलीसेकेंड्स के बाद होगा। ये वैल्यू बेसिकली आई कैसे, देखिए हम लोगों का जो Timer है वो 0 से स्टार्ट होता है और 255 तक जाता है। तो अगर आप लोग यहाँ पर 0.008 को मल्टीप्लाई करें 255 से तो आप लोगों की यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो आएगी 2.04। Now suppose हम लोग यहाँ पर PC0 port से अपनी Square Wave को जनरेट करना चाहते हैं, तो बेसिकली यहाँ पर होगा क्या, जिस समय आपके Timer की वैल्यू 0 होगी उस समय हम लोग इनिशियली PC0 को लो रखेंगे, ठीक है। और ये वैल्यू आपकी लो कब तक रहेगी, जब तक आपके Timer की वैल्यू 255 नहीं हो जाती, मतलब कि जब तक आपका Timer ओवरफ्लो नहीं हो जाता तब तक हम अपने PC0 की वैल्यू लो रखेंगे, ठीक है। मतलब कि आप कह सकते हैं कि 2.04 मिलीसेकेंड्स के लिए आप लोग अपने इस Square Wave को या फिर इस वेव को लो रखेंगे। अब जैसे ही आप लोगों का यहाँ पर Timer ओवरफ्लो होगा वैसे ही अगेन हम लोग इस PC0 की वैल्यू को 1 कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको 1 कर देंगे। अब अगेन जैसे ही Timer ओवरफ्लो हुआ तो ये वैल्यू 255 से 0 हो चुकी होगी।
तो ये वैल्यू आपकी 0 से अगेन 255 तक जाएगी और जब तक ये वैल्यू आपकी 255 नहीं होती तब तक आप अपने पी सी ज़ीरो की वैल्यू को 1 रखेंगे। फिर अगेन आप इसको 0 करेंगे, फिर नेक्स्ट ओवरफ्लो के बाद इसको 1 करेंगे। तो इसके हिसाब से आप लोगों का यहाँ पर जो Square Wave है वो जनरेट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप लोग अगर देखें इस वेव का टोटल टाइम तो वो आप लोगों को मिलेगा कितना, 4.08, क्योंकि आपका जो टोटल टाइम होता है वो on time plus off time होता है। यहाँ पर आपका ऑन टाइम जो है वो 2.04 है और अगेन जो आपका ऑफ टाइम है वो 2.04 है। तो टोटल टाइम आपका यहाँ पर आ जाएगा 4.08 मिली सेकेंड्स। तो इस टाइम के करस्पॉन्डिंग अगर आप लोग यहाँ पर अपनी फ्रीक्वेंसी निकालें तो ये 245.098 हर्ट्ज आएगी और ये जो है आप लोगों का बेसिकली एक मिनिमम पॉसिबल फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। अगर आप लोग इससे लोअर फ्रीक्वेंसी यहाँ पर जनरेट करना चाहते हैं 8 प्री स्केलर लेके, तो ये नॉर्मली पॉसिबल नहीं होगा। आप लोगों को बेसिकली यहाँ पर अपने ओवरफ्लोज को यहाँ पर काउंट करना पड़ेगा, तो उसके बाद ये चीज़ पॉसिबल हो पाएगी। तो उसके लिए बेसिकली हम लोग अपने इंटरप्ट्स के कंसेप्ट को यूज़ करते हैं। तो इंटरप्ट के बारे में हम फिर कभी बात करेंगे, फिलहाल आप लोगों को ये कैलकुलेशंस देख लेनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 32 प्री स्केलर के करस्पॉन्डिंग आपका 61.274 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी जनरेट आप कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आप लोग यहाँ पर 1024 प्री स्केलर लेते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग आपकी जो इफेक्टिव फ्रीक्वेंसी होगी वो 0.976 किलो हर्ट्ज होगी और आपका जो इफेक्टिव टाइम आएगा वो आएगा 1.025 मिली सेकेंड्स। तो इसके करस्पॉन्डिंग आपका जो Timer ओवरफ्लो होगा वो होगा 261.375 मिली सेकेंड्स के बाद। और इसके बाद अगर आप यहाँ पर देखें on time plus off time total time आपकी वेव का, तो वो आएगा 522.75 मिली सेकेंड्स। और इसके करस्पॉन्डिंग अगर आप लोग अपने Square Wave की फ्रीक्वेंसी मेज़र करें तो ये आप लोगों को मिलेगा 1.913 हर्ट्ज, ठीक है। और इससे लोअर फ्रीक्वेंसी अगर आप लोग यहाँ पर जनरेट करना चाहते हैं तो उस केस में आप लोगों को अगेन इंटरप्ट के कंसेप्ट को यूज़ करना पड़ेगा। सो नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग अपनी प्रोग्रामिंग को देख लेते हैं। सबसे पहले प्रोग्रामिंग में आपको A V R slash I O dot H नाम की हेडर फाइल को इंक्लूड करना है। इसके बाद आप लोगों का यहाँ पर मेन फंक्शन होगा। मेन फंक्शन के अंदर सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर T C C R two register को सेट करना है। T C C R two जो रजिस्टर है ये बेसिकली आप लोगों के मोड्स को डिफाइन करता है, आपके प्री स्केलर को डिफाइन करता है और आपके जो ओ सी टू पिन है उसके नेचर को डिफाइन करता है, ठीक है।
तो इनिशियली यहाँ पर हम लोगों को नॉर्मल मोड यूज़ करना है। तो नॉर्मल मोड के करस्पॉन्डिंग आपका जो W G M two zero है और W G M two one है, इनकी वैल्यूज़ आप ज़ीरो ज़ीरो रखते हैं। और इसके बाद अगर आप लोगों को यहाँ पर one zero two four pre scaler लेना है तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों की यहाँ पर जो है C S two two, C S two one और C S two zero bits होती हैं। तो इन तीनों बिट्स को बेसिकली आप लोगों ने वन, वन और वन सेट करना पड़ेगा। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर आउटपुट कंपेयर मैच को यूज़ फिलहाल नहीं करने वाले हैं, तो ओ सी टू को आप लोगों ने डिसकनेक्टेड रखना होगा। तो उसके करस्पॉन्डिंग आपकी यहाँ पर C O M two one और C O M two zero bits होती हैं, तो इन बिट्स को भी आप लोग यहाँ पर ज़ीरो ही रखेंगे। और यहाँ पर फोर्सफुली कंपेयर मैच तो हमको करना ही नहीं है, तो इसको आप ज़ीरो रखेंगे। तो यही चीज़ हम लोगों ने यहाँ पर की है, जो आपके प्री स्केलर्स के करस्पॉन्डिंग बिट्स थी इनको हम लोगों ने वन किया है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग जो अपनी Square Wave है उसको पी सी ज़ीरो से जनरेट करने वाले हैं, तो उस पर्टिकुलर पिन को आप लोगों ने यहाँ पर आउटपुट डिफाइन करना पड़ेगा। और इनिशियली जो भी वेव हम यहाँ पर पी सी ज़ीरो से जनरेट कर रहे हैं उसको हम हाई रखना चाहते हैं, तो उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों ने यहाँ पर पोर्ट सी में ज़ीरो एक्स ज़ीरो वन दे दिया है, ठीक है। इसके बाद हम लोगों को अपने Timer काउंटर टू की वैल्यू को इनिशियलाइज करना होता है। तो इनिशियली हम लोगों ने यहाँ पर T C and T two की जो वैल्यू है वो ज़ीरो एक्स ज़ीरो ज़ीरो दे दी है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर वाइल वन लूप है जो कि आपका एक इनफाइनाइट लूप है, और इस लूप के अंदर बेसिकली हम लोग अपने T C and T two की वैल्यू को कंपेयर कर रहे हैं और उसके करस्पॉन्डिंग हम लोग अपनी जो वेव फॉर्म है उसके स्टेटस को चेंज कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर इनिशियली जब तक आपके T C and T two की वैल्यू लेस देन 255 होगी तब तक हम लोग यहाँ पर पोर्ट सी की value port C and zero x zero one कर रहे हैं, ठीक है। पोर्ट सी की जो इनिशियल वैल्यू हम लोगों ने दी है वो कितनी दी है, ये हम लोगों ने दी थी ज़ीरो एक्स ज़ीरो वन, ठीक है। तो इसको अगर आप लोग यहाँ पर एंड करेंगे ज़ीरो एक्स ज़ीरो वन से, तो बेसिकली आपका ये जो आउटपुट होगा वो ज़ीरो एक्स ज़ीरो वन ही आएगा। तो मतलब कि यहाँ पर आप लोग अपना पी सी ज़ीरो जो है उसको हाई कर देंगे, ठीक है। और ये वैल्यू आपकी कब तक हाई रहेगी, जब तक आपके Timer की वैल्यू 255 नहीं हो जाती। और इसके बाद जैसे ही आपके Timer की वैल्यू 255 रीच करेगी वैसे ही हम लोग अपने पोर्ट सी की जो वैल्यू है इसको कॉम्प्लीमेंट कर देंगे। मतलब कि आपका जो वेव थी अगर वो हाई थी तो वो लो हो जाएगी, अगर लो थी तो हाई हो जाएगी। अब जैसे ही आपके ये वैल्यू 255 हुई उसके बाद आपका Timer ओवरफ्लो होगा, तो फिर से आप लोगों के T C and T two की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और आपका यही कंडीशन यहाँ पर रन होगी। तो इस कंडीशन में आप लोगों का जो वेव है उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और ये ज़ीरो कब तक रहेगी, जब तक आपका Timer फिर से ओवरफ्लो नहीं हो जाता। अब जैसे ही अगेन वो ओवरफ्लो होगा तो आप लोगों का यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट होगा, तो फिर से आप लोगों का जो वेव है वो हाई होगी, फिर लो होगी एंड सो ऑन। तो ये आप लोगों का सिंपल सा प्रोग्राम है TIMER 2 से Square Wave को जनरेट करने का। तो नेक्स्ट इसको हम लोग यहाँ पर से बिल्ड कर लेते हैं। ठीक है, तो आप लोगों का यहाँ पर कोई भी एरर नहीं है, बिल्ड हम लोगों का हो चुका है। सो नेक्स्ट हम लोग अपने इस प्रोग्राम को सिमुलेट करके देख लेते हैं। ये हम लोगों का सिमुलेशन है। बेसिकली यहाँ पर मैंने सी आर ओ को कनेक्ट किया है पी सी ज़ीरो से और पी बी थ्री से। पी बी थ्री आपका ओ सी टू है, ठीक है, इसको हम बाद में देखेंगे। फिलहाल हम लोगों को देखना है कि आपका पी सी ज़ीरो जो है वहाँ से एक Square Wave जनरेट होनी चाहिए। तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर डबल क्लिक करना है और जो भी आपका प्रोग्राम है उसकी हेक्स फाइल को आप यहाँ से फीड करेंगे और इसके बाद हम लोग इसको प्ले करते हैं। तो देख पाएंगे आप लोग यहाँ पर पी सी ज़ीरो जो है वहाँ से हम लोगों की एक Square Wave जनरेट हो रही है। और इसको अगर आप लोग थोड़ा सा जूम इन करके देखें तो ये आप लोगों की Square Wave है। और अगर आप यहाँ पर इसका टाइमिंग देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर कर्सर आप लोगों ने लेके आना पड़ेगा। तो ज़ीरो ज़ीरो से हम लोगों का ये जो वेव है वो स्टार्ट हो रही है और हर 260 मिली सेकेंड्स के अप्रॉक्स आप लोगों का जो Timer है वो ओवरफ्लो होगा और आप लोगों का जो वेव फॉर्म है उसके स्टेटस को ये बेसिकली चेंज करेगा। तो ये आप लोगों का बेसिकली है 1024 के लिए। आप लोगों ने कैलकुलेशन में अगर देखा हो तो वहाँ पर हम लोगों का जो वैल्यू थी ये 261 मिली सेकेंड्स आ रही थी। तो थोड़ा बहुत यहाँ पर आप लोगों को डिफरेंस मिलेगा, बट अप्रॉक्स आप लोगों का ये जो Timer ओवरफ्लो है वो 260 मिली सेकेंड्स के आसपास में ही हो रहा है। ठीक है, सो नेक्स्ट इसके बाद हम लोग अपने प्रोग्रामिंग में थोड़े से चेंजेस करके अपने ओ सी टू को एक्टिवेट करते हैं और देखते हैं इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर क्या आउटपुट मिलता है। ठीक है, तो प्रीवियस प्रोग्राम में ही मैंने यहाँ पर कुछ चेंजेस किए हैं। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर ओ सी टू को एक्टिवेट करना था और उसको टॉगल मोड में डालना था। तो टॉगल मोड के लिए आप लोगों को कॉम टू जीरो बिट को सेट करना होता है, तो वो चीज़ मैंने यहाँ पर किया है। बाकी आपका यहाँ पर जो प्री स्केलर है वो 1024 ही रहेगा। नेक्स्ट, अगर आप लोग यहाँ पर ओ सी टू को एक्टिवेट करते हैं तो मैंने आपको बताया था आपका जो पी बी थ्री पिन है इसको आप लोगों ने एज आउटपुट डिफाइन करना पड़ता है। तो उसके लिए हम लोगों ने यहाँ पर डी डी आर बी में ये वैल्यूज़ दे दी हैं। और इसके बाद आप लोग जो वेव फॉर्म जनरेट कर रहे हैं वो पी सी ज़ीरो से कर रहे थे, तो उसके लिए आप लोगों ने यहाँ पर D D R C is equal to zero X zero one लिखा। और इनिशियली आप लोगों ने जो वहाँ पर वेव फॉर्म जनरेट हो रही है उसकी वैल्यू को हाई रखना है, तो उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों ने यहाँ पर पोर्ट सी की जो वैल्यू है वो ज़ीरो एक्स ज़ीरो वन दे दी। और इसके बाद आप लोगों ने अपने Timer को इनिशियलाइज करना होता है, तो इनिशियली हम लोग यहाँ पर जो T C N T two है इसकी वैल्यू को ज़ीरो एक्स ज़ीरो ज़ीरो देते हैं। और इसके बाद आप लोगों का यहाँ पर आता है O C R two register. O C R two register basically क्या करेगा, इसमें जो भी आप वैल्यूज़ डालेंगे उस वैल्यूज से हम लोगों के T C N T two की वैल्यू कंपेयर होती रहेंगी। और जब भी आपका कंपेरिजन होगा वैसे ही आप लोगों का जो ओ सी टू पिन है उसकी जो वैल्यू है वो चेंज होती है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, ओ सी आर टू की वैल्यू 255 रख देते हैं। ठीक है, तो इसके बाद आप लोगों का यहाँ पर वाइल लूप है और वाइल लूप के अंदर तो वहाँ पर आपकी सेम ही चीज़ें होनी है। जब तक T C N T two की वैल्यू 255 से बिलो रहेगी आपका वेव जो है वो हाई रहेगी और उसके बाद जैसे ही आपका Timer ओवरफ्लो होगा वैसे ही आप लोग यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट कर देंगे अपने पोर्ट सी का। तो यहाँ पर आपकी जो वेव फॉर्म्स है वो जनरेट होने लगेंगी। तो इस चीज़ को हम लोग यहाँ पर से बिल्ड करते हैं और बिल्ड करके अगेन इसको हम लोग यहाँ से अगर प्ले करते हैं, थोड़ा सा मैं इसको जूम इन करता हूँ, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे आप लोगों का जो यहाँ पर है ये पी सी ज़ीरो से कनेक्टेड है, इसके थ्रू भी आपकी यहाँ पर वेव फॉर्म जनरेट हो रही है। साथ ही साथ जैसे ही आप लोगों का यहाँ पर वैल्यू 255 होती है वैसे ही हम लोगों का जो ओ सी टू पिन है इसकी वैल्यू भी हम लोग टॉगल कर रहे थे। तो यहाँ पर आप ब्लू वाला देख पाएंगे, ये बेसिकली क्या है, ये आप लोगों का ओ सी टू पिन से कनेक्टेड है। तो जैसे ही आप लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन मैच होगा वैसे वैसे आपकी यहाँ पर वेव फॉर्म ओ सी टू से भी जनरेट होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने वैल्यू 255 ली है, इसलिए यहाँ पर जो आपकी वैल्यूज़ हैं वो एग्जैक्टली 255 के बाद चेंज हो रही हैं। अगर मैं इसको वैल्यू को 255 से कुछ अलग करूँ तो देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। 255 का जस्ट हाफ अगर हम लोग यहाँ पर करें 127 कर दें। इसके बाद अगर हम इसको फिर से रन करें तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे हम लोगों के ओ सी टू की जो वैल्यू है वो हर 130 मिली सेकेंड्स के बाद चेंज हो रही है। मतलब कि जब भी आपके Timer की वैल्यू 127 होगी वैसे ही आप लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन मैच होगा और कंपैरिजन मैच होते ही आप लोगों का जो ओ सी टू का स्टेटस है वो कॉम्प्लीमेंट होगा। मतलब कि 0 है तो 1 होगा, 1 है तो 0 होगा। सो I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अपने इंटरप्ट को यूज़ करेंगे TIMER 2 के नॉर्मल मोड के साथ। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।